अस्सलाम वालेकुम my name is Hifza Ashraf twelve percent manager at Oriflame from Pakistan. आज मैं आपके साथ जो है वो pure skin के dual action face mask की जो है डिटेल्स आपके साथ शेयर करने लगी हूँ। सबसे पहले मैं आपको जो है वो pure skin face mask के बारे में थोड़ा बताती चलूँ, इसका यूजेज भी बताऊँगी और इसके बेनिफिट्स भी बताऊँगी कि इसके बेनिफिट्स क्या हैं। तो जो pure skin जो है हमारे पास रेंज है, वो जो है वो किस लिए यूज़ की जाती है? pure skin जो रेंज है ज़्यादातर ऑयली स्किन के लिए यूज़ होती है, तो आप नॉर्मल स्किन पे भी इसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन ये जो इन्फ्यूज़ की गई है वो ऑयली स्किन के लिए ही की गई है। तो pure skin जो रेंज है वो आपकी जो है वो डार्क स्पॉट्स को एंड blackheads को जो है रिमूव करने के लिए जो है इसको तैयार किया गया है। तो मैं आपको इस pure skin की जो है वो मास्क के बारे में बताऊंगी। हमारे पास इसमें एक जो फर्स्ट पे इसका जो है वो स्टीम है, सेकंड पे कूल है, मतलब ये दो स्टेप हैं इसके। आपने ये दोनों स्टेप को फॉलो करना है, देन आपको बेस्ट रिजल्ट्स मिलेंगे। तो सबसे पहले आपने क्या यूज़ करना है, इसका स्टीम वाला पार्ट जो है यहाँ से आपने ओपन करना है। और आ, सबसे में अच्छी बात ये है कि ये वीक में आप टू टाइम या थ्री टाइम इसको यूज़ कर सकते हैं। लाइक अगर आप एक मास्क ऑर्डर करते हैं तो इसको आप टू या थ्री फेसेस पे आराम से यूज़ कर सकते हैं। तो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल इसका जो मेथड है, फ़र्स्ट स्टेप हमारे पास स्टीम है। तो स्टीम आपने किस तरह से यूज़ करना है, इसको यहाँ से ओपन करना है। आपने पहले अपने स्किन को, अपनी जो फेस है उसको किसी भी क्लेंज़र के साथ क्लीन कर लेना है। फेस वॉश करने के बाद आपने उसको ड्राई करना है। उसके बाद आपने ये स्टीम वाला जो है वो अप्लाई करना है अपने फेस पे, उसका मसाज करना है। जो है वो मसाज आपने वन मिनट मसाज करना है। मसाज करने के बाद आपने इसको फाइव मिनट के लिए छोड़ देना है। फाइव मिनट स्टीम के बाद आपने उसको कूल वाटर के साथ जो है वो अपने जो है या कूल वाटर या जो है नहीं वाटर नहीं, आप इसको टॉवल के साथ जो है वो इसको रिमूव करेंगे स्टीम वाले पार्ट को। उसके बाद आपने आ जाना है कूल पे, तो इसको आपने टेन मिनट्स के लिए यूज़ करना है। अच्छा जी, तो स्टीम हो गई। उसके बाद कूल पे क्या करना है, आपने इसको ओपन करना है। इसको भी आप टू या थ्री फेस पे यूज़ कर सकते हैं इजीली। तो आपने इसकी जो है वो थोड़ी सी क्वांटिटी निकाल के इसको फेस पे अप्लाई करना है, पूरे फेस पे अप्लाई करना है, आई एरिया से अवॉइड करना है। पूरे फेस पे अप्लाई करके इसको टेन मिनट्स के लिए छोड़ देना है। बाद में इसको कूल वाटर के साथ आपने रिमूव करना है। और बाद में इसके बाद आप जो है वो कोई भी जो टोनर या अपना मॉइस्चराइज़र यूज़ करेंगी। तो इसके बेनिफिट्स क्या हैं, इसका यूजेज मैंने आपको बता दिया। तो इसका बेनिफिट क्या है कि ये आपकी स्किन को सॉफ्ट करता है, आपकी स्किन पे जो डार्क स्पॉट्स और पिंपल्स हैं उनको भी रिमूव करता है। और अगर आपकी स्किन डैमेज है तो आप ये यूज़ नहीं करेंगे, और अगर आपकी स्किन बिल्कुल नॉर्मल है या थोड़े बहुत पिंपल है तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और सबसे मेन बात ये कि जो ओरिफ्लेम की जो प्रोडक्ट्स हैं वो आ, सारी जो हैं वो आ, आ, जो है ना वो ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स हैं, कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। और अगर आप इसको प्रॉपरली इसके यूजेज जो है वो अच्छे से आप इस्तेमाल करेंगे तो आपको बहुत जो है वो बेनिफिट मिलेगा। तो इससे आपकी स्किन जो है वो बहुत ज़्यादा क्लीन हो जाएगी, नीट हो जाएगी और ये इंस्टेंट ग्लो देता है। मैंने ये यूज़ किया है, ये आपकी स्किन को इंस्टेंट ग्लो देगा। ये पंद्रह मिनट में आप देखेंगे आपकी स्किन जो है जो है वो इतनी ग्लो, इतना जो है वाइटनिंग प्रोवाइड कर देता है। ये इंस्टेंट ग्लो के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इस face mask को आप इसको फेशियल में भी यूज़ कर सकते हैं। फेशियल में भी हमें स्टीम की ज़रूरत होती है, तो आप पहले ये स्टीम करके फिर उसके बाद ये कूल वाला अप्लाई करके उसके बाद में आप स्क्रब और जो भी आपका क्लेंज़र वगैरह जो प्रोसेस है आप इसको इसको आप जो है अपने फेशियल में भी यूज़ कर सकते हैं। pure skin के dual action face mask के बहुत अच्छे रिव्यूज़ हैं। आपके मैं मैं इसके आपके रिव्यूज़ भी इसके आपको इस शेयर करूँगी आपके साथ। उम्मीद है आपको इसके रिव्यूज़ बहुत अच्छे लगेंगे, इंस्टेंट रिजल्ट हैं इसके। उम्मीद है आपको मेरी वीडियो अच्छी लगेगी। आप ज़रूर लाइक करें और ऑर्डर करने के लिए आप मेरे पेज पर आएँ, इंशाल्लाह आपको डिस्काउंट मिलेगा।